हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Saraswati English classes में। मैं समीर सिंह एक बार फिर से लेकर आया हूँ आज आपके लिए word of the day twenty ninth. Twenty eighth में आपसे पूछा गया था एक वर्ड दे करके B R O W B E A T कि इसका इनंसिएशन, इसका अर्थ और किस Trick के माध्यम से इसे हम लंबे समय तक याद रख सकते हैं, वो आपको बताना था। आपने बताया नहीं, शायद हो सकता हो आपने कोशिश ना की हो। चलते हैं, कोशिश हम करते हैं, आप सुनिएगा ध्यान से। स्पेलिंग आपने देख लिया, आपको ये भी बता दूं मैं, ये प्योरली वर्ब है, ठीक है, ये वर्ब है, इसका हम नाउन और एडजेक्टिव के रूप में इस्तेमाल नहीं कर सकते। जो इनंसिएशन होता है वो होता है बी आर ओ डब्ल्यू का ब्राउ, न कि ब्रो। ब्रो मत बोलिएगा, BROWBEAT, ठीक है, BROWBEAT, BROWBEAT इसका इनंसिएशन शुद्ध उच्चारण है। मतलब होता है धमकाना या किसी पर अपना धौंस जमाना या धौंस देना, ठीक है। आसानी से समझ सकते हो आप इस इमेज के माध्यम से, बट ये है कि आपको कीवर्ड और Trick जानना होगा, बिना इसके आपका ये इमेज भी काम नहीं करने वाला। तो इमेज आपके दिमाग में ज़्यादा समय तक रहेगा, इसलिए इमेज दे दिया हूँ मैं, बट आप एक बार थोड़ा की, की और Trick को देख लीजिएगा। कीवर्ड के लिए आपको इसको बाई फर्केट यानी कि दो भागों में बांट देनी है, पहला बी आर ओ और दूसरा B E A T. W को साइलेंट मानिएगा, वैसे जैसे कि लेटर साइलेंट होता है बहुत सारे ENGLISH वर्ड में। तो यहाँ पर देखिएगा, ये हमने ले लिया ब्रो। अब आप इसको कहिएगा ब्रो, ब्रो, ब्रो मतलब ब्रदर वाला, भाई वाला, और बीट, बीट मतलब आपको पता ही होगा, पीटना, ठीक है, ब्रो और ये है बीट। अब आप इमेज को देखिएगा और आप इस Trick को देखिएगा। एक लड़का जो है दूसरे को पीट रहा है और दो जो है वो छुड़ा रहे हैं, हो सकता है मज़े भी ले रहे हो, बट छुड़ाने वाला भी इसमें देख दिख रहा है। तो यहाँ Trick देखिएगा, हम इस ब्रो बीट के माध्यम से इसे आसानी से समझ सकते हैं, ठीक है। ब्रो, लड़की बोल रही है या लड़का बोल रहा है, ब्रो भाई इसे बीट मत, यानी पीट मत, धमकी दे के छोड़ देना, भाई इसको पीट मत, सिर्फ धमकी दे के छोड़ देना। हाँ, अगर अगली बार कुछ बोलेगा ना तो इसका मुंह तोड़ देना, यानी कि अभी इसको पीट मत ब्रो भाई, देखिएगा ध्यान से, भाई इसको पीट मत, केवल धमकी दे के छोड़ दे, धमकी धमकी, केवल धमकी दे के छोड़ दे, बस अपना धौ जमाने के लिए एक बार धमकी दे दे। हाँ, अगली बार ये ऐसा कुछ किया तो फिर इसका मुंह तोड़ देना, इसको जो भी करना होगा करना, बट इस बार छोड़ देना, यानी अगली बार पंगा लेगा तो नंगा करना, बट इस बार नहीं, इस बार केवल भाई जो है ना पीट मत इसको, इस बार केवल धमकी दे के छोड़ दे। तो इस तरीके से आपको आसानी से ये समझ में आ जाएगा। तो नेक्स्ट वर्ड की तरह हम बढ़ते हैं, जो आपके लिए word of the day thirtieth के लिए होगा, और वो इसको हटाने के बाद दिखेगा मुझे। ये आप अगर ध्यान से देखें, F R U G A L twenty nine के नीचे मैं इसको अगर करता हूँ तो यहाँ है ये, आप इसको हटा दे रहा हूँ मैं। F R U G A L क्या होता है इनंसिएशन?
क्या अर्थ निकलेगा, क्या कीवर्ड होगा जिसके माध्यम से हम इसे आसानी से याद रख सकते हैं। तो आशा है आपको ये समझ में आया होगा। अगर समझ में आया होगा तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, कमेंट कुछ भी कर लेना यार, बार बार कहूँगा आप नहीं करोगे। इंस्टाग्राम समीर सिंह वीडियो, जहाँ पर आपको बहुत सारे पोएम्स, बहुत सारे दो दो लाइंस के आपको मिलेंगे, जिसे शायरी या कपलेट बोलते हो आप। अलावा इसके इंटरेस्टिंग फैक्ट्स, साइकोलॉजिकल फैक्ट्स मिलेंगे। और ये है Sec by sameer singh दूसरा इंस्टाग्राम, जहाँ पर आपको ENGLISH के इडियम्स, फ्रेजेज, वोकैब्स, Grammar के रूल्स, LITERATURE, बहुत सारे ENGLISH के ENGLISH से रिलेटेड आपको फैक्ट मिलने वाले हैं। तो एक बार विजिट जरूर कीजिएगा, जरूर नहीं फॉलो करें आप। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना और अपनों का ख्याल रखिएगा। Thank you for watching the video.